हाय, मैं हूँ अमृता और ये है टेरा नोवा का सिक्स्थ और लास्ट पार्ट। पहले पांच पार्ट की लिंक नीचे दी गई है, उन्हें जरूर देखिएगा। कहानी शुरू होती है तब हम लूकस को देखते हैं जो अब इक्कीस सौ पचास में पहुंच गया होता है और वहां पर वो आर्मी की पूरी सेना बना रहा था ताकि टेरा नोवा को वो ओवरटेक कर सके। और तभी हम उसके असिस्टेंट वीवर को भी देखते हैं। और दूसरी तरफ जिम और टेलर भी होने वाले अटैक को नजर रखते हुए अपनी पूरी आर्मी तैयार कर रहे होते हैं। जिम की फैमिली पूरी डरी हुई थी, इसीलिए वो उन्हें आश्वासन देता है कि वो उन्हें कैसे भी सुरक्षित रखेगा। वही उसके बड़े बेटे जॉश की गर्लफ्रेंड कारा भी सिटीजन्स के साथ फ्यूचर से यहाँ पे आने वाली थी, उसे भी ये लोग कॉलोनी में सेफली लेके आने वाले थे। अब अगले दिन सारी तैयारी होने के बाद टेलर सबसे पहले एलिशिया को कमांडर बनाता है, जिसके बाद वो जिम और अपने आधे आर्मी के साथ टर्मिनस के लिए निकल जाता है। अब यहाँ पे इलेवेंथ पिलग्रिम की टीम आने वाली थी, यानी कि नॉर्मल सिटीजन्स, जिसके बाद सिटीजन्स के लिए गेट ओपन किए जाते हैं, जहाँ से एक एक करके काफी सारे सिटीजन्स आने लगते हैं, जिसमें से कारा भी आती है। लेकिन अचानक से एक इंसान आता है जिसके शर्ट पे पूरे बम लगे हुए थे और वो वहाँ पे ब्लास्ट कर देता है और इस ब्लास्ट में काफी सारे लोग मारे जाते हैं, जिसमें जिम भी बेहोश होता है। जिम की आंख खुलती है तब वो कॉलोनी के हॉस्पिटल में होता है। कुछ समय के बाद वो जब बाहर आता है तो देखता है पूरी कॉलोनी डिस्ट्रॉय हो चुकी है। कॉलोनी में उसे मीरा और लूकस दिखाई देते हैं। वो कुछ भी समझ नहीं पाता, इसीलिए वो एक सोल्जर को पूछने जाता है कि यहाँ क्या चल रहा है। लेकिन तभी वो सोल्जर जिम को देख उसे धक्का मार देता है। जिम बेहोशी होने वाला था, लेकिन तभी एलिजाबेथ आकर जिम को वापस से हॉस्पिटल में लेकर जाती है और उसे बताती है कि आज से तीन दिन पहले वो ब्लास्ट हुआ था जिसमें कॉलोनी के छब्बीस लोग मारे गए, जिसके चलते अलीशिया को टेरानोवा को सरेंडर करना पड़ा। अब जिम अपने घर पे लौटता है तो वो देखता है कि उसके सारे बच्चे सेफ है, लेकिन कारा ब्लास्ट में ही मारी गई थी, इसीलिए वो अपने बेटे को काफी समझाता है। अब एलिजाबेथ उसे आगे बताती है कि हम कॉलोनी में रह तो सकते हैं, लेकिन कॉलोनी में पूरा कर्फ्यू लगा हुआ है। अब उसी समय जिम बॉयलॉन के बार में जाता है और वहाँ पे उसे लेफ्टिनेंट अलीशिया मिलती है और वो उससे पूछता है कि तुम ऐसे कैसे सरेंडर कर सकती हो, लेकिन अलीशिया बताती है कि उसके पास और कोई चारा ही नहीं था। अब अलीशिया आगे की कहानी बताती है कि जो ब्लास्ट हुआ था उसमें इनका मेन टर्मिनस डिस्ट्रॉय हो गया था, लेकिन लूकस की जो आर्मी है जिसे फिनिक्स ग्रुप कहा जाता है, उन्होंने अपना ही नया टाइम पोर्टल ओपन कर दिया था, लेकिन उनके उस पोर्टल को भी डायनासोर ने खराब कर दिया और अब उस पोर्टल को मैल्कम ठीक कर रहा है। अब जिम को मैल्कम पे गुस्सा आता है और वो उससे पूछता है कि तुम ऐसा क्यों कर रहे हो। तभी मैल्कम कहता है कि अगर मैंने इनकी मदद नहीं की तो ये मेरी जान ले लेंगे। अब जिम काफी गुस्से में होता है और वो कोई ना कोई प्लान सोच रहा था, लेकिन तभी वहाँ पे मीरा और लूकस जिम को ही ढूंढते हुए आते हैं क्योंकि उनके पास जिम के लिए भी कुछ ना कुछ काम था। लेकिन तभी जिम मेंटली डिस्टर्ब होने की एक्टिंग करने लगता है।
दरअसल ब्लास्ट के बाद टेलर और उसकी आर्मी अंडरग्राउंड हो गई थी और लूकस को टेलर कहाँ पे है यही जानना था और इसीलिए वो जिम से इंट्रोगेट करने आया था। लेकिन मैल्कम भी जिम का साथ देता और कहता है कि जिम की हालत खराब है। अब ना चाहते हुए भी लूकस जाने लगता है, लेकिन मीरा को जिम पर शक होता है। वही अगले दिन हम देखते हैं लूकस स्काई को बुलाता है और वो उसे कहता है कि तुम्हें अब हमारे साथ शामिल हो जाना चाहिए, मैं तुम्हारे बड़े भाई की तरह हूँ। अब देखते ही देखते कुछ दिन बीत जाते हैं। हम देखते हैं कॉलोनी में हर एक को लिमिटेड सप्लाई दिया जाता है। यहाँ पे हॉस्पिटल में जब एलिजाबेथ एक इंजर्ड सोल्जर के पैर में से जब बुलेट निकालती है तब उसे कुछ उस पर नंबर दिखाई देते हैं। ये नंबर्स वो जिम को दिखाती है, लेकिन जिम तभी समझ जाता है कि ये तो उन्हीं की गोलियां है और टेलर उनसे कम्युनिकेट करने की कोशिश कर रहा है और वो नंबर टेलर के कोऑर्डिनेट्स है। अब उसे उस लोकेशन पे पहुंचना था और तभी उसे समझ आता है कि लूकस और वीवर कुछ लोगों के साथ जंगल में कुछ मेट्रॉइड के ओरे इकट्ठा करने के लिए जा रहे हैं। इसीलिए जिम उनके एक साथी जिसका नाम कैसी था उसकी मदद लेता है। कैसी इन सबको डिस्ट्रैक्ट करता है और जिम जाकर उनके ही कैरियर में छुप जाता है। अब लूकस, वीवर और उसकी सारी टीम एक क्लिफ में जा पहुंचते हैं। इसी बीच में जिम छुपके से रोवर से निकलकर सीधा टेलर और उसके सोल्जर्स के अड्डे पे जाता है। अब यहाँ पे जिम सबसे पहले टेलर को बताता है लूकस ने जंगल में कोई बॉम्ब प्लान किया है ताकि वो इस कॉलोनी के मेन चीजों को डिस्ट्रॉय कर सके। लेकिन तभी वहाँ राइली नाम की एक सोल्जर आती है जो बताती है कि वो बॉम्ब को डिफ्यूज कर सकती है और एक ट्रैकर की मदद से उन्हें जंगल में वो बॉम्ब मिल जाता है। लेकिन तभी क्लिफ में हम देखते हैं जो वीवर होता है उसे अपने डिवाइस में लोगों की कुछ हलचल दिखाई देती है। वो समझ जाता है कि ये टेलर और उसी के लोग हैं जो बॉम्ब को डिफ्यूज कर रहे हैं। अब लूकस बॉम्ब को फोड़ने का ऑर्डर देता है, लेकिन वे लोग भी बॉम्ब के दायरे में थे इसीलिए मना कर देता है और राइली यहाँ पे बॉम्ब को डिफ्यूज कर देती है। अब रात के समय में जिम वापस से कॉलोनी आ जाता है, लेकिन कॉलोनी के गेट के बाहर वो मेंटल होने की एक्टिंग करने लगता है। अब सोल्जर उसे वापस घर पे तो लेके आते हैं, लेकिन वार्न भी करते हैं कि अगर ये कॉलोनी से बाहर गया तो इसे शूट कर दिया जाएगा। अगले दिन मीरा अपने ऑफिस में होती है, तभी वीवर वहाँ पे आके बताता है कि हमारे कंपनी ने हमें बैडलैंड्स नाम के एक एरिया को एक्सप्लोर करने के लिए कहा है, इसीलिए मीरा अपने लोगों के साथ उस एरिया में चली जाती है। अब अब इसी तरह इनके कुछ दिन बीत जाते हैं और टेलर के साथ कम्युनिकेशन उसकी जारी थी और तो और वो उनके गाड़ी पर कुछ ट्रैकर भी लगाता था जिससे टेलर को उनकी गाड़ियों की लोकेशन पता चलती रहे और इसी तरह वो जंगल में कुछ फिनिक्स सोल्जर्स को मार देते थे। लूकस को अब जिम पे शक होता है कि वही टेलर की मदद कर रहा है, इसीलिए वो एक प्लान बनाता है और स्काई के साथ बॉयलॉन के बार में आ जाता है, जहाँ पे वो जानबूझकर स्काई को छेड़ने लगता है। साइड में जॉश भी बैठा हुआ था। ये सब कुछ देखकर जॉश को गुस्सा आने लगता है और वो लूकस को जाके सीधा मारने लगता है, लेकिन लूकस के सोल्जर जॉश को पकड़ लेते हैं। अब स्काई जॉश को बचाने के लिए जिम को ये सारा किस्सा बता देती है।
अब जिम अपने बेटे को रोकने के लिए वहाँ पे आता है और लूकस को मारने लगता है, लेकिन सोल्जर जिम को पकड़ लेते हैं। अब उसकी तलाशी लेने पर जिम के पॉकेट में उन्हें वही ट्रैकर मिलते हैं और इसीलिए वो जॉश और जिम दोनों को भी जेल में बंद कर देता है। लेकिन स्काई के कहने पर वे लोग जॉश को छोड़ देते हैं। लेकिन फिर लूकस जिम को काफी टॉर्चर करता है ताकि वो टेलर का लोकेशन बता दे, लेकिन जिम अपना मुंह नहीं खोलता। वही हम वीवर को देखते हैं, जब वो जंगल गया था तब उसे एक बग ने काट दिया था, जिसके चलते उसकी हालत बहुत ही ज्यादा खराब हो रही थी। तभी एलिजाबेथ वहाँ पे आती है और उसे बताती है कि उसके शरीर में पैरासाइट का लार्वा चला गया है और अगर उसे एंटीडोट जल्द से जल्द ना दिया गया तो उसकी जान भी चली जाएगी। लेकिन एंटीडोट के बदले में वो उसे जिम को छोड़ने के लिए कहती है। वही जेल में हम देखते हैं लूकस अभी भी उसे टॉर्चर किए जा रहा था, लेकिन तभी जिम उसे पूछता है कि तुम अपने पिता से इतनी नफरत क्यों करते हो। तभी लूकस अतीत का एक इंसिडेंट शेयर करता है जहाँ पे टेलर, उसकी पत्नी और लूकस इन तीनों को भी एक टेररिस्ट ग्रुप ने पकड़ा हुआ था और टेलर को लूकस या उसकी पत्नी में से किसी एक को चुनने के लिए कहा गया था और टेलर ने लूकस को चूज किया था, जिसके कारण उनकी पत्नी तो मारी गई और उसी दिन से टेलर लूकस से काफी नफरत करने लगा था क्योंकि उसके कारण उनकी पत्नी छोड़ के चली गई थी और लूकस इसी नफरत के कारण टेलर को हेट करता था। अब इनके बातचीत के दरमियान ही वहाँ पे वीवर आ जाता है और कहता है कि टेलर के कैंप का पता चल गया है और लूकस वहाँ से जाते ही वो जिम को वहाँ से छुड़वा देता है। जिम के घर आते ही एलिजाबेथ वीवर को एंटीडोट दे देती है, लेकिन यह कोई एंटीडोट नहीं होता बल्कि बेहोशी की दवाई होती है। असल में एलिजाबेथ ने वीवर को पैरासाइट का लार्वा शरीर में जाने के बारे में झूठ कहा था, उसे कुछ मामूली ही चोट आई थी। अब उसकी बेहोशी का फायदा उठाकर ये पूरी फैमिली वहाँ से भाग जाती है। अब यहाँ पे लूकस को वीवर के झूठ के बारे में पता चल जाता है, इसीलिए वो आर्मी को लेकर जिम के घर में उसे पकड़ने के लिए आता है, लेकिन उसे पता चलता है कि जिम और उसकी पूरी फैमिली वहाँ से भाग गई है। लेकिन सारी आर्मी उन्हें ढूंढने लगती है और वे लोग आके एक जगह पे छुप जाते हैं। उनका बाहर जाना मुश्किल होता है, लेकिन अभी वहाँ पे लेफ्टिनेंट अलीशिया आ जाती है उनकी मदद करने के लिए और इन्हें बचाने के लिए एक जगह पे बॉम्ब ब्लास्ट कर देती है, जिसके कारण जिम और उसकी फैमिली कॉलोनी से बाहर चले जाते हैं, जहाँ पे टेलर उनका वेट ही कर रहा था और वो उन्हें लेकर जाता है, लेकिन उसी में एलिशिया पकड़ी जाती है, इसीलिए लूकस उसे सीधा मार देता है। अब यहाँ पे जिम और टेलर एक टेम्पररी कैंप में जाकर पहुंच जाते हैं। अब यहाँ पर अगले दिन मीरा बैडलैंड्स इस जगह से वापस आती है अपना मिशन कंप्लीट करके, जहाँ से उसने अपने साथ कुछ आर्टिफैक्ट्स भी लाए हुए थे। अब यहाँ पे कैंप में जिम और टेलर एक प्लान बनाते हैं कि उन्हें कैसे भी इक्कीस पचास में जाके जो होप प्लाजा है जहाँ से ये वर्म होल ओपन होता है वो डिस्ट्रॉय करना होगा। लेकिन उन्हें ये भी पता होता है कि अगर वो डिस्ट्रॉय हो गया तो फ्यूचर में से उनका पूरा कॉन्टैक्ट मिट जाएगा, लेकिन उनके पास और कोई भी ऑप्शन नहीं होता।
अब यहाँ पे मैल्कम ने फिनिक्स के लिए एक नया पोर्टल टर्मिनस बना दिया होता है, जिसे फिनिक्स सोल्जर यहाँ से तीन मेट्रॉइड और का शिपमेंट लेकर फ्यूचर में जाने वाले थे। लेकिन लूकस इन सब में वो मिस्टीरियस आर्टिफैक्ट जो मीरा ने यहाँ पे लाया था वो भी भेजने का प्लान करता है। वो बहुत ही कीमती होता है, इसीलिए उसकी शिपमेंट वो खुद लेकर जाने का सोचता है। उसके साथ स्काई भी आई होती है क्योंकि उसे टेलर की लोकेशन पता होती है और इस बात पे लूकस भी उसे लेके जाने के लिए राजी होता है। अब यहाँ पे कैंप में ये लोग प्लान बना रहे होते हैं कि कैसे जिम उनमें से एक शिपमेंट में से फ्यूचर में जाएगा और होप प्लाजा को डिस्ट्रॉय करेगा। इसी में एलिजाबेथ जिम को होप प्लाजा को ब्लास्ट करने के लिए एक बॉम्ब और एक स्पेशल तरह का सिरिंज भी देती है। वही दूसरी जगह रास्ते में स्काई लूकस को टेलर को कैसे हराना है ये बताती है और लूकस उसी समय उस शिपमेंट को रोकते हुए दूसरी शिपमेंट को लेके जाने का ऑर्डर देता है ताकि वो कॉलोनी में वापस लौट कर टेलर को पहले पकड़ सके। लेकिन ये सारा प्लान होता है तभी मार्क फिनिक्स सोल्जर के ड्रेस में आता है और लूकस को पकड़ के काफी मारते हैं और उनके शिपमेंट के जगह पे लूकस का शिपमेंट में अदला बदली कर देते हैं जिसके अंदर जिम छुपा हुआ था और जो लूकस का शिपमेंट था उसमें लूकस को ही बांध देते हैं। लेकिन जिम लेकिन मार्क के वहां जाने के बाद लूकस खुद को फ्री कर देता है और स्काई जो उसके ऊपर नजर रखे थी उसे बेहोश करके टर्मिनस की तरफ जाने लगता है। थोड़े समय के बाद स्काई को जब होश आता है तो सबसे पहले वो टेलर को लूकस के फ्री होने के बारे में बता देती है, तो टेलर भी लूकस को ढूंढने के लिए निकल जाता है। अब यहाँ पे जिम जो एक शिपमेंट के अंदर छुपा हुआ था वो टर्मिनस के पास पहुंच जाता है। वही दूसरी तरफ लूकस उसे रोकने के लिए भागते हुए जंगल की तरफ जा रहा था, लेकिन टेलर आके उसे रोक लेता है। वहाँ उन दोनों के बीच में बहुत ही ज्यादा लड़ाई शुरू होती है, लेकिन जब टेलर लूकस को मारने वाला होता है तब लूकस अपने पिता से माफी मांगने लगता है। के कारण टेलर का दिल पिघल जाता है और अपने बेटे को वो गले लगने के लिए कहते हैं, लेकिन ये लूकस का नाटक था। वो टेलर को हग करते वक्त सीधा उनके पेट में नाइफ घुसा देता है और वो टेलर को बुरी तरीके से मारने वाला होता है, लेकिन तभी पीछे से स्काई आकर लूकस के पैर पर गोली मार देती है। तो यहाँ दूसरी तरफ जिम जो शिपमेंट में छुपा हुआ था उसे पोर्टल में डाल दिया जाता है। वो सक्सेसफुली इक्कीस सौ पचास में होप प्लाजा में पहुंच जाता है। और फ्यूचर में वीवर और उसके कुछ साथी भी आए होते हैं। वीवर अपने अथॉरिटीज को बैडलैंड्स में जो आर्टिफैक्ट मिला था, जो मीरा लेके आई थी, जो कि काफी कीमती था, उसके बारे में बता रहा होता है ताकि वे लोग उसकी जल्द से जल्द डील कर सके, जिससे इन्हें काफी करोड़ों पैसे मिलने वाले थे। अब ये सारी बातें कंटेनर के अंदर से जिम सुन लेता है। अब उसे पता चल जाता है कि ये लोग कंटेनर खोलने के लिए आ रहे हैं और तभी उसे रियलाइज होता है कि इन कंटेनर में से एक में डायनासोर भी है और वो सिरिंज वो उसी को लगाता है, जिसके कारण उस बेहोश डायनासोर को होश आता है। और जैसे ही शिपमेंट खुलता है वो डायनासोर पूरा बेकाबू हो जाता है और सब पे हमला करने लगता है। इसी मौके का फायदा उठाकर जिम बाकी सोल्जर से लड़ते हुए होप प्लाजा यानी वर्म होल के यहाँ पे जा पहुंचता है और वहाँ पे जाके बॉम्ब फिट करता है। तो यहाँ दूसरी जगह हम देखते हैं स्काई टेलर का इलाज कर रही होती है, लेकिन इसी दौरान लूकस वहाँ से बचकर भाग चुका होता है। फ्यूचर में देखते हैं जिम ने जो बॉम्ब फिट किया था वो एक टाइमर के बाद फटने वाला था। इसके पहले जिम को वापस से अतीत में जाना था।
पोर्टल धीरे धीरे डिस्ट्रॉय हो रहा था और उसके पहले ही जिम वहां से भाग रहा होता है, लेकिन तभी वीवर उसके सामने गन पकड़ लेता है। वीवर उसे मारने वाला होता है, लेकिन तभी वो डायनासोर आकर वीवर को मार देता है। इसके बाद वो डायनासोर जिम का पीछा करते हुए पोर्टल तक आने लगता है। जिम बड़ी ही मुश्किल से कैसे तैसे होप प्लाजा डिस्ट्रॉय होने से पहले वहां से निकल आता है। अब यहाँ पे मैल्कम की मदद से जिम किसी दूसरे टर्मिनल साइट पे आ पहुंचता है ताकि फिनिक्स सोल्जर उसे मार ना दे, जहाँ पे उसे एलिजाबेथ भी मिलती है और दोनों रियूनाइट होते हैं। अब यहाँ पे फिनिक्स आर्मी को थोड़े समय के बाद पता चल जाता है कि होप प्लाजा डिस्ट्रॉय हो चुका है। ये जानते ही मीरा बहुत ही ज्यादा सदमे में चली जाती है क्योंकि उसका पूरा परिवार उसकी बेटी फ्यूचर में ही थी और मीरा और ये आर्मी यहाँ पे हमेशा के लिए अटक गए थे। वही जिम और एलिजाबेथ आके टेलर से मिलते हैं, जहाँ बॉयलॉन सबको बताता है कि फिनिक्स आर्मी अब टेरानोवा इस कॉलोनी को छोड़ के चले गए हैं। टेलर, जिम, एलिजाबेथ और काफी सारे सोल्जर वापस अपने अपने घर में आने लगते हैं, जिसके बाद सभी लोग मिलकर इस हाफ डिस्ट्रॉयड टेरानोवा को ठीक करने लगते हैं और इसी तरह ये लोग फिनिक्स आर्मी और लूकस के प्लान को चौपट करते हैं। तभी मार्क आके बताता है कि जो फिनिक्स के सोल्जर थे वो बैडलॉट्स की तरफ ही जाते हुए देखा है। ये वही जगह जहाँ पे वो खास आर्टिफैक्ट्स उन्हें मिला था। अब उन्हें याद आता है कि लूकस के साथ अदला बदली किया हुआ कंटेनर इन्हीं के पास है, यानी वो जो बेहद कीमती आर्टिफैक्ट था वो यहीं पर है, इसीलिए वो उसे देखने जाते हैं। वो खोलने पर उन्हें अठारहवीं शताब्दी की एक बहुत ही दुर्लभ शिप दिखाई देती है, जिसकी कीमत इक्कीस सौ पचास में काफी करोड़ों रुपए में थी। लेकिन उन्हें समझ नहीं आता कि ये शिप यहाँ पे कैसे आई, क्योंकि इस समय में तो कोई भी शिप या इंसान का होना ही नामुमकिन था। और तभी एलिजाबेथ और मालकम गेस करते हैं कि यहाँ पे इतने सारे वर्म होल के गेट्स खोले गए थे, जिसके चलते ऐसा हो सकता है कि स्पेस टाइम के फैब्रिक में एक और क्रैक हो गया होगा और यहाँ पे एक नेचुरली टाइम पोर्टल क्रिएट हुआ होगा जो बैडलॉक इसी जगह पर है, जिसके चलते हम समय में किसी भी टाइम फ्रेम में पहुंच सकते हैं। शायद इस बात की जानकारी फ्यूचर के लोगों को ऑलरेडी थी और इसी के कारण यहाँ पे आकर वो उस वर्म होल से अतीत की जो भी कीमती चीजें थी वो फ्यूचर में लेके जाना चाहते थे और इसी वर्म होल से वापस जाने के लिए ही फिनिक्स की आर्मी और मीरा उस जगह पे चले गए थे। और यहाँ पे सबको रियलाइज होता है कि टेरानोवा में ऐसे काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो उन्होंने अभी तक एक्सप्लोर नहीं की है। अब टेलर एक नया मिशन सेट करता है कि आने वाले कुछ दिनों में उसी जगह जाकर वे लोग उसी टाइम पोर्टल को ढूंढेंगे। और इधर ही इस सीजन का एंड हो जाता है। ये थी सीरीज टेरानोवा जो दो हज़ार ग्यारह में रिलीज हुई थी। इसका एक ही सीजन आया था जो अभी अभी मैंने पूरा एक्सप्लेन कर दिया है। सीजन टू को कैंसिल कर दिया गया था क्योंकि फॉक्स नेटवर्क के पास उतना बजट नहीं था। I hope आपको ये पूरी सीरीज अच्छी लगी होगी। If yes तो प्लीज कमेंट में कुछ मुझे फीडबैक दीजिए और एक लाइक ज़रूर कीजिएगा।